सुपर बात बच्चो आज हम कख्षा आठ की वसंत भाग तीन से तीसरा पार्ट बस की यात्रा का अध्यन करने जा रहे हैं बस की यात्रा पार्ट के लेखक हैं डॉक्टर हरीशंकर परसाईजी जिनोंने एक व्यंग शैली में इस पार्ट को लिखा है यह जो पार्ट है मैं आप लोगों को बता दूँ कि बस की यात्रा पार्ट है यह एक निबन शैली में लिखा गया व्यंग अध्मग है व्यंग गर्थ यहां पे क्या होता है कि लेखक ने बस के माध्यम से पुरानी बस के माध्यम से यातायात के साधनों पर और प्राइविट जो कंपनिस जो बसे चलाती हैं उनकी उनके लालच पर उनके स्वार्स पर एक व्यंग कसा है और इसमें हार्स सहली का भी प्रयोक किया गया है कि वेक्ति टूटी फूटी बसों में जब यातरा करते हैं तो किस परकार से हसी मजाक उसमें होता है तो आईए शुरू करते हैं बस की यातरा से यह आप समझ गए होंगे कि पाद के नाम से हमें समझ में आ रहा है कि हम किसी ब यात्रा के बारे में यहां पर बात करेंगे यात्रा का अर्थ होता है आना जाना कहीं पर जाना घूमने जाना बसके माध्यन से कहीं पर जाना कहीं पर पहुंचना ठीक है तो हम इसका आजन करने से पहले पार्ट के कुछ कठीन शब्दों के अर्थ देख लेते हैं जो या साधन गोता लगाना अर्थ होता है डूब की लगाना जैसे पानी में डूब की लगाते हैं उसको हम गोता लगाना भी बोलते हैं इत्तिफाक इत्तिफाक का अर्थ है सैयोग सैयोग का अर्थ होता है अचानक मिल जाना मतलब पहले से कोई चीज प्री प्लान नहीं होती व पर पर प्रयान शब्द करना या मर जाना मरना मतलब प्रयान अउन्होंने प्राणों को छोड़ा है फिर आता है बेताभी बेताभी अर्थ होता है बेचैन हो जाना ठीक है एकदम से तिल मिला जाना यह शब्दों के अर्थे तो आईए मैं आपको पार्थ को शोट में बताऊंगी इसकी कहानी और आप लोग जो है इस कहानी को एक बार समझ लेंगे फिर अपरी वसंत भाग में से इसको एक बार पूरे पार्थ को पढ़ लेंगे मैं इसकी पूरी कहानी आपको शोट में समझाओंगी यहां पर तो देखिए आप लोगों के एक बस यहां पर दिखाई दे रही होगी बस की हालत आपको दिखाई दे रही होगी कैसी बस है बच्चों यह कैसी दिखाई तूटी फूटी सी बस ही आपको बुरी दिखाई दे रही है जिसकी हालत बहुत ही खराब हो चुकी है आप देख सकते हो इसके आगे का बोर्ड भी टूटा फूटा सा है पहिए भी गिसे वे से हैं और इसके जो खिड़कियां है जो काच है ये भी क्या है बिल्कुल ही पांच मित्र होते हैं वो एक फैसला लेते जैसे आप लोग भी पांच ये दिख्रेंट्स हो जाएं इकट्टे हो जाएं तो आप लोग डिसाइड कर लें कि हमें आज घूमने जाना है तो ऐसे ही पांच मित्रों ने यहां पर डिसाइड किया कि शाम चार बजे की बस वो प पन्ना से इसी कमपनी की बस सतना के लिए घंटे बरबाद चलती है जो जबलपूर की ट्रेन मिला देती है यानि पांचों दोस्त मिलके क्या तै कर रहे हैं कि वो पन्ना से इस बस को पकड़ेंगे और यह जो बस से उनको कहां स्टेशन तक पहुचा देगी जो जहां से वो जबलपूर की एक ट्रेन पकड़ लेंगे यानि पांचों दोस्त को कहां पर जाना है जबलपूर में जाना है बस कहां से पकड़नी है पन्ना से निकल कर सतना के लिए भरती है ठीक है पन्ना से उन लोगों को बस पकड़नी है यह उन लोगों ने डिसाइड गया उसके सुबह तक अपना ओफिस के समय पर वापिस आ जाएंगे जैसे आप लोग भी डिसाइड करते हो कि चलो हम आज रात के लिए नासी घूम आते हैं और सुबह स्कूल के टाइम तक आ जाएंगे आप लोगों ने भी बहुत सारी ऐसे यात्राओं के बारे में सोचा होगा और कभ आपसी का रास्ता भी ऐसी ही तै करेंगे यानि पहले हम ट्रेंस आंगे और फिर हम बस को पकड़ लेंगे लेकिन इतने में क्या होता हैं कोई समझदार वक्ति मतलब की कोई उमर की होता है कोई समझदार वेक्ति क्या कहता है कि शाम की बस से सफर करना सही नहीं है सफर करने का अर्थ यहाँ पर आप समझ भी गए होंगे यात्रा करना ठीक है तो कोई समझदार अदमी देता है कि शाम वाली बस सफर सही नहीं रहता है तो फिर पांचों दोस्त पूierno है, क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? सामने वाला समझदार वेक्ती क्या जवाब देता है? नहीं, बस डाकिन है, बस डाकिन का अर्थ यहां पर एकक्षब्ड यूज आया है, यहां पर बस डाकिन है, तो क्या मतलब बस ही डाकु है? यहां प पड़ी खूब व्योवरिद थी सद्यों के अन्भों के निशान लियो थी यहां पर लेखा क्या दिखा रहा है कि बस कर दिखा रहा है जैसे उन्होंने बस देखी तो बस इतनी बूड़ी हो चुकी थी व्योवरिद कर यहां पर आया है कि बस इतनी बूड़ी हो चुकी थी कि उसको देखकर हमारे मन में श्रद्दा, श्रद्दा एक शब्द यहां पर आया, क्या होती है श्रद्दा, किन के परती होती है, श्रद्दा हमेशा बड़ो के परती होती है, बड़ो के परती जो सम्मान होता है, आदर भाव होता है, उसी को श्रद्दा कहा जाता है, तो पुरानी सी बस एकदम जिसमें बैठने का मन नहीं करता है तो क्या है लेका क्या कह रहा है यहां पे कि बस पे इतने ज़्यादा निशान थे मतलब वो इतनी पुरानी हो चुकी थी ऐसा लगता था पता ने कितने समय से बस वो चल रही है उसके ना टायर बदले गए हैं ना उ करते हैं इनमें सही जब बस की कंपनी के एक हिस्सेदार भी बस में जा रहे थी बस कंपनी के हिस्सेदार का मतलब क्या है जो बस चला रहे हैं जो पैसा लगाते हैं एक व्यक्ति उनमें वो भी बैठा था उस व्यक्ति को पता भी था कि बस कितनी बुरी हालत है बस की बस का नवीनी करन करने की जरूरत है आउशकता है नवीनी करन एक शब्द मैंने बोला यहाँ पे नवीनी करन का अर्थ है कि बस का जो है मरम्मत की जानी चाहिए यह जो है बात बस मालिकों को भी पता है लेकिन वो स्वार्थ बस अपना पैसा कमाने के लिए उस बस पे पैसा ठीक हैं, तो वो भी बोले, तो पांचों मित्रों ने पूछा, ये एक हांसे शेली में लिखा sous है निबन तो उन्होंने पूछा कि ये बस चलती भी है, उन्होंने किसे पूछा, कम्पनी के एक हिस्दार रवेक्ती से पूछा, जो बस में सफर कर रहा था, तो वो बोले, चलती क्यों नहीं है, जी अभी बस चलेगी, हमने कहा, वही तो हमें देखना चाहते हैं, अपने आप चलती है क्या ये, इस तरीके से किन किन के बीच में, पांचों मित्रों के बीच में, और कम्पनी के खिसेदार की व्रेक्टी के बीच में, बाते हो रही हैं, तो थोड़ी देर बाद क्या हुआ बस तो है चली बस को शुरू किया है वहाँ पर कोई डोक्टर भी सफर कर रहे थे बस के अंदर में जैसे आप लोगों ने देखा होगा जब आप सफर करते हैं तो बस में बहुत सारी लोग होते हैं आप उसमें जान पेचान भी हो जाती है तो उन्हों ने कहा डोक्टर मीतर ने क्या का डरो मत चलो बस अनुभवी है नई नवेली बसों से जादा विश्वसनिये हैं नई नवेली यहाँ पर एक शब्द आया नई नवेली मतलब जो नई नई बसों बसे हैं इनसे जादा विश्वास के योग्य है यह बस हमें बेटों की तरह से गौद में लेकर जाएगी इस तरीके से आपस में जो के बीच में बहां पर बाते चल रही है और इस तरीके से आप लोगों यह चीतर देख रहें होंगे पांचों मीतर जो हम बस में बैठ जाते हैं तो इंजन को स्टार्ट करता है जो driver होता है वो engine को start करता है और जैसे ही वो engine को start करता है तो bus में बहुत सारी आवाज आती है बहुत सारी आवाज ऐसे आते हैं कि पूरी bus हिल जाती है आप लोगों ने कई बार देखाओगा जो पूरानी bus होती है एकदम पूरी उसकी खिडकिया भी आवाज करती है बस का इंजन तो आवाज करता ही है और लेकक को क्या लगता है कि हम बस में नहीं बैटे हैं हम किसमें बैटे हैं इंजन के अंदर ही बैटे हैं ऐसा क्यों लग रहा था लेकक को यह आप समझ गए होंगे क्योंकि बस इतनी आवाज कर रही थी बस इतनी जौर से जोर जोर से हिल रही थी कि ऐसा लग रहा था कि वो इंजन के अंदर ही बैठे हैं और बस की खिडकियों जो है वो सारी तूट चूकी थी थोट छोटे छोटे कांच उनमें बचे वे थे ऐसा लग रहा था कि कहीं किसी व्यक्ति को उनसे चोट ना लग जाएं तो यह आप चितर देख सकते हैं उसके बाद जब इस तरीके से बस चलती है तो लेखक को एक महत्मा गांधी के एक आंदोलन का एक मूमेंट की उनको याद आती है और वो कौन सा मूमेंट था ऐसा योग और सविन्य अवग्या आंदोलन सविन्य अवग्या से आप समझ सकते हो जब अंग्रेजों के खिलास भारतियों ने ये विद्रो किया था सन 1930 यह आप देख सकते हो कि भारतियों ने क्या कहता है सविन्य अवग्या का मतर्थ है यहाँ पे कि हम आपकी आग्या का पालन नही करेंगे तो लेखक ने यहां पर सविन्य अवग्या को बस से क्यों जोड़ा है या आप सोच चक्ते हो कि बस का एक एक पुर्जा ये कह रहा था बस से कि मैं तुमारे साथ चलने के लिए तयार नहीं हूँ फिर भी उनके लिए क्या था कि उनको जबरदस्ती ले जाया जा रह थी भारतिय अंग्रे जो एक भी बात मानने के लिए तयार नहीं थे उसके बाद भी भारतियों से सारी बाते मनवाई जा रही थी इसलिए मात्मा गांदी ने सविन्य वग्या आंदूलन किया था और ये बस भी कुछ इसी परकार से कह रही थी यहां पर लेखक क्या बाते क पादन है इनके लिए कुछ नियम कानून होने चाहिए जो कि यहां पर यहां इस पार्ट में क्या दिखा गया बस कंपनी के मालिकों ने बिल्कूल भी उन नियमों को ध्यान नहीं रखा था ठीक है उस समय में जो है सिरफ और सिरफ वो पैसा कमा रहे थे और बस पर कोई पै लेकिन यहां पर जो है बस कंपनियों ने बिल्कूल भी बस को सही नहीं करवाया ठीक है तो यहां पर लेखक ने सवी नयवा ग्यान दोलन की से से बस से तुलना की है सीट का बोड़ी से ऐसे योग चल रहा था कभी लगता सीट बाड़ी को छोड़ कर आगे निकल जाएगी कभी लगता था कि सीट को छोड़ कर बाड़ी आगे जा रही है मतलब वो जिस सीट पर बैठे थे उनको ऐसे लग रहा था कभी सीट आगे जा रही है और कभी सीट पीछे जा रही है इस तरीके से फिर अचानक से बस बीच में रुक गई इतने में क्या होता है कि बस रुक निकाला और बगल में और फिर क्या किया उन्होंने कंडली डाल कर इंजन में उन्होंने पेट्रोल को भीजा ठीक है धीरे धीरे करके उन्होंने इस तरीके से बस को पेट्रोल पिलाया ऐसे लग रहा था कि जैसे बच्चे की कोई मा है जो है उसको दूद पिला रही हो बस की यहाँ पर बच्चे की माँ बच्चे को दूद पिलाना हो, इसी परकार से बस, ड्राइवर जो है, बस को क्या पिला रहा था, यहाँ पर पेट्रोल पिला रहा था, तो यहाँ पर कौन सा लंकार है, यहाँ पर मानवी करण लंकार है, मानवी करण लंकार कहाँ पर होता है, यहां पर बस कैसी एक निर्जीव है लेकिन उसको किस रूप में दिखाया हुआ है एक व्यक्ति के रूप में दिखाया हुआ है जैसे व्यक्ति एक भूड़ा हो जाता है उसी परकार से बस भी बूड़ी हो गई थी जैसे हमारे मन में व्यक्ति के परतिक सम्मान की भावना आ होता है सबको डर लग रहा सारे पाँंचों मित्रों को डर लग रहा ता कि कहीं बरेक फेल ना हो जाएं कहीं बस का स्टेरिंग ना टूट जाएं और च्टारों तरफ क्या थे पेड टें पेड सो उन पेडो पर पक्षी बेटे वे थे और यहां पर लेक ож हर पेड को अपना दुश्मन क्यों समझ रहा था मैं आपको बता दूं क्यों समझ रहे थे क्योंकि बस की हालत इतनी खराब हो चुकी थी बस इतनी जीन अवस्ता में हो चुकी थी कि यदि बस किसी पेड़ से टकरा जाए तो सारे के सारे व्यक्तियों की मृत्तियों वहां पर हो सकती थी तो यहाँ पर हर पेड को अपना दुश्मन समझ रहा था, जो भी पेड आता, डर लग जाता कि इससे बस टकराएगी, वह निकल जाता तो दूसरे पेड का इंतजार हो जाता, जील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी, मैंने गोता शब्द का अर्थ बताय जाता था, यहाँ पर अगर कहीं जील दिखाएगी तो लेकर को डर लग जाता कि कहीं बस इस जील में गिर जाएगी, गोता लगाना मतलब इस जील में डूब ना जाएगी, यह आप लोगों को समझ में आ गया होगा, फिर अचानक एक आएक करता है, यहाँ पर बस रुक ग क्लास है जी, अब कंपनी के इस सेदारों की यहाँ पर दूर्तता आप लोग देख सकते हैं कि बस की हालत इतने खराब है, उसके बावजूद भी वो क्या कह रहे हैं, बस तो फर्स्ट क्लास है, लेकिन यह वो यात्रियों को श्यांत करने के लिए क्या कह रहे हैं, यह तो ऐसी लग रही थी उस चांदनी रात में, बिलकुल ही देनिया, मतलब बहुत ही जिस पर दया हम करते हैं, बहुत ही बुरी हालत उसमें लग रहे हैं, और ऐसा लग रहा था बस को देखर, जैसे कोई वृद, वृद मतलब जैसे कोई बूड़ा वेकि ठक कर बैठ गया हो, औ और उसको जबरदस्ती चलने के लिए कहा जा रहा हूँ, और वहाँ पर लेखक को ऐसा लग रहा था, कि यदि ये बस पूरी तरीके से यदि मर गई, तो हम इस बियाबान में, यानि हम इस जंगल में अकेले ही रह जाएंगे, और हम इस बस का दासन्सकार करना पड़ेगा, हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुदा रहा है, बस आगे चली उसकी चाल और कम होगी, दीरे दीरे क्या हुआ कि थोड़ी देर बस को और जबरदस्ती से चलाया गया, और फिर अचानक से बस फिर पूरी तरीके से ही रुक गई, एक पुलिया के जैसे यूपर पूँचे, एक टायर फिस करके बैठ गया, मतलब फिस करके बैठ जाना, मतलब टायर पंचर यहाँ पर बस का हो गया, और बस बहुत जोर से हिली, और एक दम रुक गई, अगर बस बहुत स्पीड में होती, तो वो नाले में गिर सकती थी, मैंने इस कमपनी के हिस्सेदार क इसको भी पता है, कि जो हम बस चला रहे हैं, वो जान हतेली पर रखना, यहाँ पर एक महावरा है, यानि कि अपने प्रानों की बाजी लगा देना, यानि जो कमपनी का हिस्सेदार था, जो कमपनी यानि जो ड्राइवर था, उसको भी पता था, कि बस की हालत इतनी जादा खराब है उसके बाद भी वो जान हतेली पर रखकर इस बस से सफर कर रहा था ठीक है और ड्राइवर भी अपनी जान हतेली पर रखकर बस को चला रहा था तो यहां पर क्या दिखाया गया है बस कंपनी के मालिकों की दूर्तता दिखाई गई है कि उनको आम लोगों की सारे नियम बना दिये हैं एक टाइम पिरिड तैय कर दिया कि कोई बस सड़क पर इतने किलोमेटर और इतने समय तक ही चल सकती है आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे लोगों ने अपनी पुरानी गाड़ियां बेची क्यों बेची क्यों कि सरकार का नया नियम आ चुका तो दीरे दीरे करके दूसरा टायर बदलते हैं लेकर टायर बदला ही नहीं जा सका इतनी पुरानी बस हो चुकी थी दूसरा गिसा टायर लगा कर बस फिर चली मतलब उनके पास टायर भी नए नहीं थे पुराने ही टायर थे और फिर से पुराना ही टायर को ही लगाया अब लेखक ने और उनके मित्रों ने क्या क्या अब हमने वक्त पर पहुँचने की उमीद छोड़ ही दी थी कि पन्ना कभी भी पहुँचने की उमीद छोड़ दो क्योंकि वो रास्ते में ही फस गए ना वो जबल पर पहुँच पाए ना ही पन्ना पहुँच पाए और इसमें ऐस भी तनाव खतम होगे कि बस की इतनी हालत है फिर भी वो अपना काम कर रही है तो इसी तरीके से बस में हसी मजाग चालू होगे यही चोटा सा पाड़ता आई होप आप लोगों को यह चोटा सा निवर्ण पसंद आया होगा और कल हम इससे समंदित प्रशनों को हल करेंगे मिल